हलो दोस्तो मेरा नाम है नील आप देख रहे हमरा अपना यूटुब चैनल जिसका नाम है वी आर फार्मर्स दोस्तो आज की यह वीडियों नेयली है बहुत बहुत ही खास दोस्तो क्योंकि इस वीडियों में हम आपको दिखाएंगे लायू बारिश को कैसे मापते हैं जी हाँ दोस्तो आपको तो पता है हार एक चीज को किसी ना किसी प्रकार मापा जाता है उसी प्रकार बारिश को भी माप जाता है और बारिष को जिस यंत्र से मापते है उसे हम कहते है प्रजन्य मापन यंत्र जिसे अंगरेजि में Rain Gauge Meter या फिर Simmons Gauge आइसा भी कहा जाता है तो इस हुडियो में हम आपको दिखाएंगे लाईव बारिष को कई से मापते है यह Rain Gauge क्या होता है और इससे वर्षा कैसी मापी जाती है यह पूरा का पूरा प्रोसेस हम इस हुडियों में आपके लिए दिखाएंगे दोस्तों आज तक यूटुब पर ऐसी एक भी हुडियों बनाई नहीं है जिसमें आपको लाइव रेंगेज मीटर से वर्षा को मापते हुए इसलिए यह वडियों होने आली बहुत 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 ही पेशल दोस्तों तो अभी से कर दिजिए वीडियो को लाइक और अभी तक आपने हमरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी दबाईए तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियों दोस्तों अभी जो आप सामने देख पा रहे हो यहाँ पे वर्षा हो रही है और यहाँ पे इसी वर्षा होते समय ही हमने इस रेंगेजमेटर की रीडिंग लिये है यहाँ पे आप दो हरे कलोर के देख रहे हो कंटेनर जो राइट साइट में है दोस्तो वह automatic range meter है और left side में जो है वह manually range meter है इसे non recording भी कहा जाता है क्योंकि इसका reading हमें खुद लेना पड़ता है यहाँ पे आप देख पा रहे हो अभी बारिश चल रही है और यहाँ पे हमने range meter के अंदर से एक plastic का containing bottle है उससे यह पानी जमा किया है एक mug में और इसको ले जा देख रहे हो यह non recording range meter कहा जाता है इसको क्योंकि यह self recording नहीं करता दोस्तो हमें इसमें जो बारिश होती है उसको खुद manually count करना पड़ता है और उसके बाद यहाँ पे decide करना पड़ता है कि कितनी बारिश यहाँ पे हुई है तो इसलिए इसे non recording range meter आईसा भी कहा जाता है और दूसरा आपने right site में जो देखा दोस्तों वह दोस्तों automatic और self recording range meter है उसकी आलक से वीडियो बनेंगे हम आपके लिए यहाँ पे हम फिर से दुबारा खोल के दिखाते हैं यहाँ पे आप एक देख पा रहे हैं एक फनल टाइप का उपर का हेड है दोस्तों और इसी फनल से नीचे यहाँ पे पानी इस containing bottle जो है प्लास्टिक का उसम को हम यहाँ पे ले जाकर मापते हैं और सिंपली इस range meter को बस सिंपल है दोस्तों इसमें ज्यादा कुछ तो दिखाने के लिए है नहीं दोस्तों लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता था कि लायू कैसे मापा जाता है तो चलिए अब बारिश खुलने के ब दोस्तों यहाँ पे जो देख पा रहे हो जो बारिश होती है वह सीधा इस bottle में जाम होती है और याद रखिए इस bottle को कोई छेदने होना चाहिए जो यहाँ पे नई है इस bottle को एक plastic cylinder टाइप अंदर का आप देख पा रहे हो यह bottle इसके अंदर रखा जाता है इस bottle का size obviously cylinder से चो इसना diameter इसका होता है और बस यह simple है दोस्तों इस range meter में ज्यादा कुछ दिखने के लिए है इसमें एक काफी simple है दोस्तों लेकिन फिर भी इससे हम वर्षा किस तरीके से मापते हैं यह काफी महतो पुर्ण है और किसानों की जीवन में तो इसका काफी सारा महतो है कितने बार बादा नहीं होनी चाहिए यानि कि बड़ा पेड़ बड़ा खंबा या कोई बड़ी बीडिलिंग ऐसा कोई भी रिकावट नहीं होना चाहिए क्योंकि दोस्तों इससे यह आफेक्ट होता है कि बारिश की जो बूंदे गिरती है वह यदि बड़ा पेड़ या कोई खंबा ह होता है इसके आसपस तो वह उसमें रुकावट डालेंगे दोस्तों और हम ठीक से यहाँ पे बारिश काउंट नहीं कर पाएंगे तो यह काफी इंपोर्टेंट किस तरीके से बना सकते हो और उसको किस तरीके से काम में ले सकते हो तो यह थो था दूस्तों रेंगेज मीटर यहाँपे देख पा रहे हैं आज सपस कोई बड़ा पेड़ ब्रिडिलिंग आई सब कुछ भी नहीं है तो चलिया आप पहले वीडियो में फिर से अपस आते हैं जहाँ पे हमने एक मग में यह पानी कलेक्ट किया था वर्षा का और इसको ले जाकर हम यह आपे मापेंगे और आपको बतेंगे कि कितनी बारिश है आपे हुई है और एक चीज दोस्तों आपको यहाँ पे में बताना बहुत ही जरूरी समझता हूँ इस रेंगेज मीटर के ज सबी दिखा पाऊ और पूरी की पूरी प्रोसेस यहाँ पे समझा पाऊ कि किस तरीके से यह रेंगेज मीटर काम करता है और इससे वर्षा कैसी मापी जाती है तो चलिए अब हम इस मग में पानी हमने जम किया है जो वर्षा से यहाँ पे जम हुआ था और यहाँ पे आप ए सब्सक्राइब करेंगे और उसमें जो भी पानी हम जितने समय में कलेक्ट करते हैं तो बहुत ट्वेंटी मिलीमीटर वर्षा यहाँ पे कहीं जा सकती है अभी तो हमने जो जमा किया है पानी वह एक घंटे का रिडिंग है दोस्तों और यहाँ पर देख पा रहे हो इस मेज जमा किया है दोस्तों वह हमारे रेंगेज मिटर का रिडिंग यहाँ पर देख पा रहे हो दोस्तों यह 13 से थोड़ा उपर है तो 13 से 14 तक 5 रेका है दोस्तों यानि कि एक रेका का मतलब 0.20 हुआ और 13 से उपर एक रेका है तो दोस्तों यह 13.20 मिलीमीटर इतनी बारिश आपको लायू बारिश मापती हुए दिखाई दी है दोस्तों यहाँ पर फिर से एक बार इस रेंगेज मिटर को देख लिजे दोस्तों आपकी जानकरी लिए मैं बता दूस्तों एक मिलीमीटर जब बारिश होती है तो यह बारिश एक स्क्वेर मिटर पे एक लिटर इतनी बारिश होती है और अभी जो हमने बारिश दर्ज की है वो 13.20 यानि कि हर एक पर स्क्वेर मिटर पे यह 13.20 लिटर इतनी बारिश आपे हुई है तो यह जो रेंगेज मिटर आप जो देख पा रहे हो दोस्तों यह गवर्मेंट के जरीये मॉनिटर किया जाते है और यही डे देटा हमरे लिए फिर से पब्लिश किया जाता है गवर्मेंट में ऐसे बेसिकली बहुत सारे रेंगेज मिटर लगाई हुए होते हैं जिसके जरीये वह बारिश को मापते हैं और उसका डेटा हमरे लिए पब्लिश करते हैं तो बस इतना ही था दोस्तों वीडियो में ज्य आपको थोड़ा बहुत तो रेंगेज मिटर के बारे में जरूर समझा पाया हुँ यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और अभी तक भी आपने हमरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्य तो खुट ओुट सूनल को सब्सक्राइब कीजिए इन्यूर प्रूर में आपको यह वीडियो कर दो कि ई Willi झापको फुट रबादाब नहीं किया हैं जरूर एकषिवा झाल सब्सक्राइब के पार वीडियो derechos आपको तो अबारे में पारे में अवार दो भीछियो ऑर एको